नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday की इस वीडियो में। और पार्ट टू का जो रिवाइज datesheet जो है जारी कर दिया गया है अभी अभी परीक्षा नियंत्रक जी के द्वारा। और जो भी स्टूडेंट्स वेट कर रहे थे परीक्षा की, तो देखिए 26 तारीख से तो परीक्षा नहीं हो रही है, लेकिन ठीक उसके अगले दिन से परीक्षा ली जा रही है। और रूटीन में बहुत जो है फेरबदल किया गया है, तो आपको ध्यानपूर्वक पूरे वीडियो को देखना पड़ेगा और फिर से रूटीन को अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे डेट्स को जो है चेंज किया गया है। साथ साथ आपके जो भी सब्जेक्ट के एग्जामिनेशन होने वाले थे वो अलग अलग तिथियों पे लिए जाएंगे। तो हम आपको जो पूरा datesheet समझाएंगे। इससे पहले आप सभी को इस वीडियो को लाइक कर देना है। एम करते हैं वन के लाइक का, यानी कि एक हज़ार लाइक आप कंप्लीट कराने में जो आप मदद करेंगे हमारी। तो जल्दी से अभी के अभी जो वीडियो को लाइक कर दीजिए। नीचे जो आपको थम्स अप का बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करिए और लाइक करिए वीडियो को एंड शेयर करिए अपने दोस्तों के बीच तक। तो चलिए चलिए समय नहीं बर्बाद करते हैं, हम जो है पूरा रूटीन समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख रहे हैं revise programme for TDC part second art science and commerce honours general examination 2021। Honours subject are divided into the following groups. तो जो ऑनर्स सब्जेक्ट है उसके लिए जो ग्रुप्स जो बनाए गए हैं यहाँ पे जो दिख रहे हैं आपको, पहले जैसा कि आप देख रहे थे कि सिर्फ पाँच ग्रुप बनाए गए थे, इस बार छः ग्रुप में जो है बांटा गया है सारे ऑनर्स सब्जेक्ट को। ए बी दो और सी एंड डी चार और ई एंड एफ जो हो गया पाँच और छः, तो चार आपको ऊपर हो गया और यहाँ पे दो छः, छः ग्रुप्स में जो आपके टोटल सब्जेक्ट्स को बांटा गया है। तो यहाँ पर कि जैसा कि आप देख रहे हैं सबसे पहले ग्रुप में यानी कि ए ग्रुप में जो है Sanskrit honours, music honours, economics honours, electronics, maths, Hindi, sociology honours आ रहा है। बी ग्रुप में chemistry, physics, political science honours जो आ रहा है। फिर यहाँ पे जो है सी ग्रुप में history, Bhojpuri, P K and J and Bengali honours आ रहा है। डी ग्रुप में zoology, English, L S W, philosophy, A I H N C यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री, ज्योग्राफी ऑनर्स जो है आ रहा है डी ग्रुप में। ई ग्रुप में कॉमर्स जैसे का तैसा है और उसमें ऐड हुआ है बोटनी, मैथिली, होम साइंस, ये जो है आपको ई ग्रुप में देखने को मिल रहा है। फिर एफ में जो है साइकोलॉजी, उर्दू और पर्शियन जो है यहाँ पे डाला गया है। तो चलिए अब जो है आपको बता देते हैं कि जो पिछला datesheet रद्द किया गया या उस पर जो है थोड़ा रिवाइज़ किया गया है, तो क्या क्या चीज़ें रिवाइज़ की गई है कि देखिए पिछले datesheet में कुछ त्रुटियां थी। अब देख लेते हैं कि ग्यारह तारीख को क्या परीक्षा हो रही है। तो जी नहीं, ग्यारह तारीख को कोई परीक्षा नहीं हो रही, उस दिन रक्षाबंधन है तो उस डेट को हटा दिया गया है यहाँ पे। अब चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले तो कि आपके जो परीक्षाएँ होने वाली है वो किस प्रकार से होगी। तो यहाँ पे सबसे अच्छे तरीके से जो लिख दिया गया है फर्स्ट सिटिंग, भले ही थोड़ा ब्लर टाइप का है ये datesheet क्योंकि इसमें जो ज़्यादा ही काले कलर का इस्तेमाल कर दिया गया है, फिर भी जो आपको समझ में आ ही जाएगा। यहाँ पे फर्स्ट सिटिंग में जो नौ बजे से लेकर के दोपहर बारह बजे तक आपकी परीक्षा चलेगी। ग्रुप ए की जो परीक्षा है सबसे पहले दिन है सत्ताईस तारीख को, यानी कि छब्बीस से परीक्षा नहीं हो रही है, ठीक उसके अगले दिन से परीक्षा हो रही है सत्ताईस तारीख से। तो मैंने आपको पहले ही बोला था हो सकता है डेट को आगे एक्सटेंड किया जाएगा, तो हो सकता है उसी के अगले दिन से परीक्षा शुरू हो या फिर अट्ठाईस या उनतीस से शुरू हो। तो सत्ताईस तारीख को जो है ए ग्रुप की परीक्षा है फर्स्ट सिटिंग में नौ बजे से बारह बजे के बीच, पेपर थ्री।
फिर जो है उसी दिन सेकेंड सिटिंग में दो बजे से लेकर के शाम पाँच बजे तक, दोपहर के दो से पाँच बजे तक शाम के जो है परीक्षा चलेगी बी ग्रुप की सत्ताईस तारीख को ही पेपर थ्री। फिर यहाँ पे जो है आपको जो है सी ग्रुप की जो परीक्षा होगी अट्ठाईस तारीख को फर्स्ट सिटिंग में, और डी ग्रुप की होगी सेकेंड सिटिंग में। अब चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं ए ग्रुप में कौन से कौन सा सब्जेक्ट है, यानी कि कौन सा कौन सा ऑनर्स पेपर है। Sanskrit honours, music honours, economics, electronics, maths, Hindi and sociology का जो है सत्ताईस तारीख को पहले सिटिंग में परीक्षा होगा। दूसरे सिटिंग में होगा chemistry honours, physics honours and political science honours का जो है परीक्षा सत्ताईस तारीख को सेकेंड सिटिंग में होगा। देखिए अगर आपको अलग वीडियो भी चाहिए, यानी कि बी ए के लिए अलग और b.sc के लिए अलग और b.com के लिए अलग, तो नीचे कमेंट करके बता दिए कि हाँ हमारा जो है एक अलग जो है datesheet का जो है वीडियो आप बना दीजिए, वो भी हम बना देंगे। लेकिन फिलहाल इस datesheet को आप समझ लीजिए क्योंकि उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। अभी आप लोगों को पहले पूरा datesheet समझा देते हैं। फिर सी ग्रुप में अगर देखेंगे आप, सी ग्रुप की परीक्षा अट्ठाईस तारीख को है। पहले पाली में जो है होगी सी ग्रुप की परीक्षा अट्ठाईस तारीख को, उसमें होगा history, Bhojpuri, P K and J and Bengali का जो है ऑनर्स का जो है पेपर होगा अट्ठाईस तारीख को। फिर अट्ठाईस तारीख को सेकेंड सिटिंग में जो है होगा डी ग्रुप का परीक्षा, zoology, English, L S W, philosophy, A I H and C and geography की परीक्षा जो है ली जाएगी अट्ठाईस तारीख को सेकेंड सिटिंग में। इसके बाद हम बात करते हैं उनतीस तारीख। उनतीस तारीख को कॉमर्स वालों का पहला पेपर होगा जो कि होगा business law, third paper, third third honours paper जो आपका होता है वो बिजनेस लॉ होता है। जो भी अकाउंट्स ऑनर्स ले रखे होंगे और जो भी बी ऑनर्स ले रखे होंगे उनका भी लॉ ही होगा, बिजनेस लॉ पेपर ही होगा थर्ड उनतीस तारीख को, ठीक है। और इसके बाद उनतीस तारीख को botany honours, Maithili honours, home science honours का पहले पाली में परीक्षा लिया जाएगा उनतीस तारीख को। उसके बाद दूसरे पाली में हम देख लेते हैं लेते हैं उनतीस तारीख को एफ ग्रुप की परीक्षा होगी, जिसमें कि आपको psychology, Urdu and Persian honours की परीक्षा ली जाएगी दूसरे पाली में दो बजे से लेकर के पाँच बजे के बीच। फिर जो है देखते हैं दो तारीख को, दो अगस्त को उसका डायरेक्टली जो परीक्षा लिया जा रहा है ए ग्रुप का। ए ग्रुप का चौथा ऑनर्स पेपर होगा। तो यहाँ पे क्या है आपका चौथा honours paper Sanskrit, music, economics, electronics, maths, Hindi, sociology, इसका जो भी चौथा पेपर होगा वो लिया जाएगा फर्स्ट सिटिंग में नौ बजे से बारह बजे के बीच। और फिर जो है सेकेंड सिटिंग में दो तारीख को बी ग्रुप की परीक्षा होगी फोर्थ पेपर की। तो यहाँ पे chemistry, physics and political science honours का फोर्थ पेपर लिया जाएगा दो तारीख को, दो अगस्त को। फिर तीन अगस्त को सी ग्रुप की परीक्षा होगी। सी ग्रुप में history, Bhojpuri, P K and J, Bengali और नौ बजे से बारह बजे के बीच जो है होगी ये परीक्षा। फिर तीन तारीख को जो है डी ग्रुप की परीक्षा होगी, या fourth paper, zoology, English, L S W, philosophy, A I H N C and geography, इसकी जो परीक्षा होगी आपको तीन तारीख को सेकेंड सिटिंग में डी ग्रुप की। इसके बाद ई ग्रुप की परीक्षा जो है चार तारीख को ली जाएगी। उनतीस और चार के बीच में काफ़ी ज़्यादा गैप दिया गया है कॉमर्स वालों को, और जो भी बोटनी, मैथिली, होम साइंस वाले हैं उन सभी को भी गैप मिल रहा है, और जो भी साइकोलॉजी, उर्दू, पर्शियन वाले हैं उनको भी गैपिंग मिल रहा है। तो चार तारीख को पहले पाली में जो है फोर्थ पेपर की जो है परीक्षा ली जाएगी। जो भी अकाउंटेंसी ऑनर्स वाले स्टूडेंट होंगे उनका जो है चौथा पेपर स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग होगा। जो भी बीई ऑनर्स वाले होंगे उनका लेबर्स लेजिस्लेशन पेपर होगा चार तारीख को फर्स्ट सिटिंग में नौ बजे से लेकर के दोपहर बारह बजे तक ये परीक्षा चलेगी।
सेकेंड सिटिंग में हम बात करते हैं एफ ग्रुप की परीक्षा होगी, साइकोलॉजी की फोर्थ पेपर, उर्दू की फोर्थ पेपर एंड पर्शियन की फोर्थ पेपर। यहाँ पे जो है टोटल ऑनर्स पेपर का जो है मामला खत्म होता है। इसके बाद अब आएगी सब्सिडरी की बारी और जनरल जो भी कोर्स ले रखे हैं स्टूडेंट उनकी बारी आएगी। अब यहाँ पे देखते हैं जनरल कोर्स की परीक्षा का जो है पहला सीटिंग बनाया गया नौ बजे से लेकर के बारह बजे, वही टाइमिंग रहेगा। और सेकंड सीटिंग दो बजे से लेकर के शाम के पाँच बजे तक जो है परीक्षा चलेगी। सब्सिडी का जरा हम देख लेते हैं तो पाँच तारीख को पहला सब्सिडरी पेपर होगा फिलोसफी का, बोटनी का और एमबी यानी कि मनी एंड बैंकिंग का पहला सब्सिडरी पेपर होगा। तो मनी एंड बैंकिंग किनका किनका होगा, बी ऑनर्स साथ ही साथ अकाउंटेंसी ऑनर्स, दोनों का जो सेम सब्सिडरी है। और जो भी जनरल वाले होंगे उनका भी जो है एमबी का पेपर होगा, ठीक है। सेकेंड सिटिंग में पाँच तारीख को फिर home science subsidiary and general की पेपर होगी। फिर बात करते हैं तेरह तारीख को, डायरेक्टली तेरह तारीख को परीक्षा फिर जो है लिया जाएगा सब्सिडी एंड जनरल का। इकोनॉमिक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की सब्सिडी की पेपर होगी तेरह तारीख को। सेकेंड सिटिंग में यहाँ पर के देख रहे हैं म्यूजिक, फिजिक्स, मैथ्स और मैथ्स के बगल में जस्ट आर्ट्स लिखा हुआ है। आप सभी को मालूम होगा कि कुछ स्टूडेंट आर्ट्स में ऐसे भी होते हैं जो मैथ्स लेते हैं, तो उनके लिए ये है, ये साइंस वालों के लिए नहीं है। साइंस वालों के लिए जो है नीचे में यहाँ पे मैथ्स और एससी लिखा हुआ है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होंगे साइंस वाले। तो साइंस का सब्सिडरी पेपर जो है मैथ्स का वो होगा बाईस तारीख को, यहाँ पे देख लीजिए, खैर आगे हम बताएंगे। तो फिलहाल तेरह तारीख का हम यहाँ पे मामला खत्म करते हैं। फिर सोलह तारीख को जो है सोशियोलॉजी एंड केमिस्ट्री सब्सिडरी का जो पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। सोलह तारीख को सेकेंड सिटिंग में फिर होगा साइकोलॉजी सब्सिडरी का पेपर एंड जनरल का पेपर। सत्रह तारीख को यहाँ पे देखने को मिलेगा M I L N H art science and commerce. Arts के जो भी स्टूडेंट हो गए जिन्होंने पचास मार्क्स इंग्लिश, पचास मार्क्स हिंदी ले रखा होगा या फिर पचास मार्क्स उर्दू ले रखा होगा, उनका जो है सत्रह तारीख को पेपर होगा पचास पचास मार्क्स वालों का। इसमें हंड्रेड मार्क्स वाले अपना मत्था नहीं मारेंगे। जो भी आर्ट्स के हंड्रेड मार्क्स वाले स्टूडेंट है यानी कि एम I L hundred marks जिनका भी है और वो आर्ट्स फैकल्टी से हैं, तो उनके लिए अलग जो है डेट नीचे दिया गया है, वो ग्रुप्स वाइज डिवाइड किया गया है, तो उसमें आपको दिमाग नहीं। जिनका भी पचास पचास मार्क्स का आर्ट्स में होगा या साइंस में होगा या कॉमर्स में होगा, उनका परीक्षा सत्रह तारीख को एम I L non Hindi का होगा, यानी कि पचास मार्क्स इंग्लिश पचास मार्क्स हिंदी का जो है सत्रह तारीख को पेपर होगा। अब इसके बाद ये मत बोलिएगा कि कन्फ्यूजन हो रहा है, हमको समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने बता दिया है। फिर सत्रह तारीख को सेकेंड सीटिंग में ज्योग्राफी एंड जूलॉजी सब्सिडरी की पेपर होगी एंड जनरल की पेपर होगी। फिर जो है अट्ठारह को और उन्नीस को पेपर नहीं है, सीधे बीस को पेपर लिया जा रहा है। M I L hundred marks science and commerce वालों के लिए और M I L science arts and commerce for general जो भी पास कोर्स ले रखे होंगे उनके लिए हंड्रेड मार्क्स वाला जो है परीक्षा होगा बीस तारीख को, ठीक है। जो पास कोर्स ले रखे होंगे कॉमर्स में भी, साइंस में भी और आर्ट्स में भी। फिर बीस तारीख को सेकेंड सीटिंग में जो है L L paper, L L में जो है कौन से कौन से जो है पेपर आ रहे हैं, Hindi, English, Bengali, Maithili, Urdu, Persian, Bhojpuri, Sanskrit are vested in L L papers. यहाँ पे जो नीचे में नोट में लिखा हुआ है आप पढ़ लेंगे। और no examination will be arrange again in case of unfair and walk out stay out. अगर आप एग्जाम नहीं देते हैं उसके लिए कोई अलग एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं कराया जाएगा अगर आप एग्जाम छोड़ते हैं तो। अब चलिए बीस तारीख को तो यहाँ पे बात हो गई कि हंड्रेड मार्क्स हिंदी वालों की परीक्षा होगी, साइंस एंड कॉमर्स वालों की, और जो भी जनरल ले रखे होंगे उनका भी जो है बीस तारीख को ही होगा हंड्रेड मार्क्स हिंदी का पेपर।
अब बात आती है कि जो आर्ट्स से स्टूडेंट है और उनका हंड्रेड मार्क्स का जो है हिंदी का पेपर होता है और किन्हीं का जो है हो सकता है संस्कृत ऑनर्स होगा, हिस्ट्री ऑनर्स होगा, तो उनका जो है परीक्षा कब होगा एम I L hundred marks का वो देखना है। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे हिंदी का सौ मार्क्स वाला पेपर बाईस तारीख को पहला हो रहा है, ग्रुप ए एंड बी। अब ए एंड बी ग्रुप में आर्ट्स के जो भी स्टूडेंट आएंगे उनका एम I L hundred marks का पेपर बाईस तारीख होगा। ए ग्रुप में आर्ट्स का देख लीजिए आप लोग, संस्कृत, म्यूजिक, इकोनॉमिक्स, उसके बाद हिंदी, सोशियोलॉजी, ये जो दिया हुआ है ये हो जाएगा और जो भी स्टूडेंट मतलब इस ऑनर्स पेपर से होंगे, और हंड्रेड मार्क्स आपका हिंदी होगा तो बाईस तारीख को आपका पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। फिर जो है सेकेंड सिटिंग में बाईस तारीख को जो है मैथ्स होगा, जो भी साइंस वाले स्टूडेंट होंगे जिनका सब्सिडरी मैथ्स होगा उनका जो है सब्सिडरी पेपर मैथ्स का जो है बाईस तारीख को सेकेंड सिटिंग में होगा आपको दो बजे से पाँच बजे के बीच, ठीक है। इसके बाद आता है पच्चीस तारीख, पच्चीस तारीख कह रहे हैं हम, तेईस तारीख, तेईस तारीख को जो है arts group D E F की जो है परीक्षा होगी। अब arts group D E F यानी कि M I L hundred marks arts group D E F का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर कि दिया हुआ है डी और यहाँ पे दिया हुआ है ई एंड एफ, इन सभी का जो है पेपर होगा आपको तेईस तारीख को, ठीक है। डी ई एफ एक ही दिन में जो डी ई एफ ग्रुप का जो है ले लिया जा रहा है हंड्रेड मार्क्स हिंदी का, ठीक है। इसके बाद जो है तेईस को सेकेंड सिटिंग में कोई पेपर नहीं है। फिर आगे जो है चौबीस तारीख को जो है पेपर बनाया गया है ए I H N C यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री जिनका भी सब्सिडरी पेपर होगा, जनरल पेपर होगा, चौबीस तारीख को फर्स्ट सिटिंग में परीक्षा होगा। और P E D planning economic development of India का जो है पेपर, मतलब अकाउंटेंसी ऑनर्स जिन्होंने ले रखा होगा, बी ऑनर्स जिन्होंने ले रखा होगा, उनका सब्सिडरी जो होगा पी ई डी का वो चौबीस तारीख को फर्स्ट सिटिंग में होगा। चौबीस तारीख को सेकंड सिटिंग में हिस्ट्री सब्सिडरी का पेपर होगा एंड जनरल का पेपर होगा, ठीक है। पच्चीस तारीख को लेबर एंड सोशल वेलफेयर का पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में, और पच्चीस तारीख को सेकंड सिटिंग में पॉलिटिकल साइंस सब्सिडरी का पेपर होगा एंड जनरल का पेपर होगा। छब्बीस तारीख को M I L arts group C का जो है परीक्षा लिया जाएगा। तो छब्बीस तारीख को हम देख लेते हैं आर्ट्स ग्रुप सी कहने का मतलब जिनका भी हंड्रेड मार्क्स का हिंदी होगा, और सी ग्रुप में जो भी आ रहे होंगे तो सी ग्रुप में हिस्ट्री आ रहा है, जिनका भी हिस्ट्री ऑनर्स होगा उनका हंड्रेड मार्क्स का पेपर जो है ये होगा आप सभी का छब्बीस तारीख को फर्स्ट सिटिंग में, ठीक है। सी ग्रुप में कौन सा है, हिस्ट्री है, भोजपुरी है, पी के एंड जे है एंड बंगाली है। इन सभी का हंड्रेड मार्क्स का हिंदी का पेपर जो छब्बीस तारीख को फर्स्ट सिटिंग में होगा। छब्बीस तारीख को सेकेंड सिटिंग में कौन सा कौन सा पेपर होगा, तो फिर पी के एंड जे यानी कि जैनोलॉजी एंड बिजनेस लॉ का पेपर होगा। ये subsidiary as well as general course वाले जो भी स्टूडेंट है उन सभी का होगा। अब यहाँ पे कोई बिजनेस लॉ देख करके ये मत बोलने लगे कि ये ऑनर्स का, ये सब्सिडरी एंड जनरल वालों का, जिनका भी सब्सिडरी में बिजनेस लॉ होगा या फिर जिनका भी पास कोर्स होगा उनका बिजनेस लॉ का पेपर जो है छब्बीस तारीख को सेकेंड सिटिंग में होगा। ऑनर्स वालों का ऊपर पूरा मामला दिया हुआ है, तो आप ऑनर्स वाले जो भी हैं वो ऑनर्स का समझेंगे, यानी कि जो भी कॉमर्स के स्टूडेंट है वो यहाँ पे देखेंगे कि ई ग्रुप का दे रखा है चौ चार तारीख को और यहाँ पे उनतीस तारीख को दो दिन परीक्षा है। उनतीस तारीख को पहला पेपर, तीसरा ऑनर्स पेपर होगा बिजनेस लॉ, और ई ग्रुप का फिर जो है चार तारीख को चौथा जो है ऑनर्स पेपर होगा। जो भी अकाउंटेंसी ऑनर्स के होंगे स्टूडेंट उनका स्पेशलाइज अकाउंटिंग, और जो भी बीई के होंगे उनका लेबर्स लेजिस्लेशन। तो आशा करते हैं कि आपको ये datesheet समझ में आ गई होगा। datesheet अगर समझ में आई तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, और जो भी आपको आ, समझना है अलग से तो बता दीजिएगा। एक और स्पेशल वीडियो जो हम बना करके आप लोगों को दे देंगे। यहाँ पे एग्जाम कंट्रोलर का सिग्नेचर है, बीस तारीख का डेट मारा हुआ है यहाँ पे, और बाकी चीज़ें जो यहाँ पे लिखी हुई है। फिर कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन का सिग्नेचर है, बाकी यही सारी चीज़ें हैं। तो बस आशा करते हैं आपको ये datesheet समझ में आ गई होगी, रिवाइज datesheet. और सबसे पहले datesheet का जो है वीडियो हम बना रहे हैं, तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। धन्यवाद।